यह एक अलग हार्दिक पांड्या है जिसे हम अभी देख रहे हैं। मन सुलझा हुआ लगता है और कौशल केवल विशिष्ट स्वैगर की तुलना में अधिक दिखाई देते हैं। इस ऑलराउंडर्स का प्रदर्शन चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ हुआ जब मुंबई इंडियंस ने उन्हें सैंतीस रन से हराया। यह मुंबई इंडियंस की आईपीएल में सौवीं जीत थी और इसके केंद्र में कोई और नहीं बल्कि हार्दिक पांड्या थे। तमाम गलत कारणों से खबरों में रहने के बाद मैच के अंत में उनकी मुस्कुराहट मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार प्राप्त करते समय 16 टी ट्वेंटी में उनकी पहली पारी पर उन्होंने कहा कि वो अब आगे बढ़ चुके हैं। इंटरव्यू के दौरान बातचीत में उन्होंने कहा, टीम को जीत दिलाने और योगदान देने में बहुत अच्छा लगता है। यह एक शानदार एहसास है। उन कठिन महीनों पर बोलते हुए जहां आलोचकों ने उन्हें लताड़ा और कुछ ने यह भी कहा कि उन्हें टीवी शो में उन सेक्सिस्ट बयानों के बाद भारत के लिए नहीं खेलना चाहिए, हार्दिक ने कहा, मैं एक चोट के लिए बाहर था और फिर कुछ अन्य विवाद हुआ। ये मैन ऑफ द मैच मैं वास्तव में अपने परिवार और अपने दोस्तों को समर्पित करना पसंद करता हूँ, जो मेरे सबसे कठिन समय के दौरान मेरे लिए थे। हार्दिक ने अपने जीवन की वास्तविकता पर कहा, मुझे लगता है कि मुझे अपने जीवन की वास्तविकता की जांच करनी चाहिए कि मैं क्या कर रहा हूँ और इससे मुझे मदद मिल रही है। अब मेरा एकमात्र ध्यान ipl खेलना और सुनिश्चित करना है कि भारत विश्व कप जीत जाए। यही मेरे एकमात्र उद्देश्य है, इसलिए मैं जिस तरह का खेल खेल रहा हूँ उसी तरह मैं अभ्यास कर रहा हूँ। भारतीय बहुत खुश हैं इस युवा को ठीक दिशा में बढ़ते देख, जहां से वो प्रतिभाशाली बनकर उभरा था।